नमस्कार दोस्तों, तो क्या आप ज़्यादा से ज़्यादा लीड्स अपने सिस्टम में चाहते हैं? क्या चाहते हैं कि आपका बिजनेस रेगुलरली मार्केट होता रहे, यानी आपकी मार्केटिंग ऑटोमेटिक होती रहे, और उसके लिए आप जस्ट डायल, इंडिया मार्ट और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर रेगुलरली पैसे देते रहते हैं। और बहुत सारे लोग तो फ्री कोशिश करते रहते हैं कि फ्री में ही कोई चमत्कार हो जाए, और कुछ लोग जस्ट डायल को, इंडिया मार्ट को और बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स को पे करते हैं, वहाँ से लीड्स आती हैं। बहुत अच्छा है जो लोग पे करते हैं। जो लोग फ्री में जो लोग फ्री में उम्मीद कर रहे हैं उनको भगवान की तरफ से बहुत बहुत ब्लेसिंग्स, उनका जादू हो जाए। बट जो लोग जस्ट डायल और इंडिया मार्ट को पैसे दे रहे हैं तो वो काफ़ी मोटा पेमेंट दे देते हैं। और ये वीडियो उन सभी बिजनेस ओनर्स के लिए है जो एक तरीका ढूंढ रहे हैं कि अपने बिजनेस को किस तरीके से सुपर फास्ट ग्रो किया जाए, रेगुलरली मार्केट किया जाए। माय डियर फ्रेंड्स, आज की डेट में आपको पता है कि फेसबुक और Google बहुत ज़्यादा तेज़ी से काम कर रहे हैं, बहुत एग्रेसिव हैं। आजकल क्या काफ़ी सालों से कर रहे हैं, बट लॉकडाउन के बाद काफ़ी परसेंटेज में ग्रो हो गया है, लाइक बीस परसेंट ज़्यादा कंसिस्टेंटली ऐसा हो रहा है। लिंक्डइन भी काफ़ी आगे आ चुका है। बिजनेस ओनर्स के लिए ट्विटर अभी उतना आगे नहीं आया है। कुछ और प्लेटफॉर्म्स भी हैं बट वो इतने ज़्यादा प्रभावी नहीं हैं। तो दोस्तों करना क्या है, सवाल यह है। तो सोशल मीडिया के ऊपर आपका जो है ट्रैक्शन, ट्रैक्शन का मतलब है कि रेगुलर जो आपका ब्रांड प्रेजेंस है, कंटेंट है, वो कुछ स्ट्रेटजिक तरीके से जाना चाहिए। ऐसे ही पोस्ट बना दी हैप्पी दिवाली, हैप्पी होली और हैप्पी बसंत पंचमी, इन सब चीज़ों से कुछ नहीं होता। ये सब ठीक है, अच्छा लगता है, आपने विश किया है, but it is not useful, क्योंकि हज़ारों लोग हैप्पी होली बोल रहे हैं, हैप्पी दिवाली बोल रहे हैं, हैप्पी न्यू ईयर बोल रहे हैं। This is not going to make any difference. एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए, उस स्ट्रेटजी के बेस पे आपका बिजनेस चलता है। उसके आपके यूज़र के पास एक रीज़न होना चाहिए कि मैं इस ब्रांड से क्यों जुड़ूँ, मैं इसको क्यों सब्सक्राइब करूँ, मैं इसको क्यों फॉलो करूँ। सिर्फ हैप्पी दिवाली बोलने के लिए, हैप्पी होली बोलने के लिए वो आपको इंटरेस्टेड नहीं है वो बंदा, क्योंकि उसके पास और भी बहुत सारे तरीके हैं हैप्पी होली सुनने के, <clears throat> और वो आपके हैप्पी होली में इंटरेस्टेड भी नहीं है, वो आपके हैप्पी दिवाली में इंटरेस्टेड नहीं है, वो इंटरेस्टेड है उसका कोई relative, mother, father, sister, brother, वो लोग हैप्पी होली बोलें, फ्रेंड्स बोलें, तो वहाँ लॉजिक बनता है। ऐसे ही हैप्पी होली देखने से कुछ होता नहीं है, तो मेरा मानना है और मुझे ऐसा लग रहा है तो मैंने बोला आपको। करना क्या है, तो करना है कि स्ट्रेटजी बनानी है। एक स्ट्रेटजी कि किस तरीके से आप सामने वाले की लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकते हो, सामने वाला यूज़र किस तरीके से आपके पेज को फॉलो करे, क्यों करे, उसको एक रीज़न देना है सॉलिड। वो जो कम्युनिटी में आ जाए तो फिर उसकी लाइफ में फर्दर आप कैसे वैल्यू ऐड करोगे।
किस तरीके से Email Marketing कर सकते हो, क्या उसको ऑफर्स दे सकते हो, क्या उसको फ्री दे सकते हो, फ्री क्या दे सकते हो, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब कुछ लोग हमारे शहरों में हैं जो पुराने बनिए हैं, जिनकी दुकानें बढ़िया चल रही हैं, तो उनको लगता है कि हम हम कैसे फ्री दे सकते हैं, हम तो डिस्काउंट भी नहीं देते, हम तो एक दाम की दुकान है। तो वो थोड़ा सा रिजिड हो गए हैं। अगर एक दाम की दुकान है और सही है और धुआंधार चल रही है तो बहुत बढ़िया, मुबारक हो आपको। बट आपको लगता है कि ग्रो हो सकता है, दो ब्रांच हो सकती हैं, तीन ब्रांच हो सकती हैं, सौ ब्रांच हो सकती हैं, या इसी ब्रांच में अभी बहुत ज़्यादा ग्रो हो सकता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। स्ट्रेटजी बनाइए, फ्री क्या दे सकते हैं, किस तरीके से आप सामने वाले की लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकते हैं, उसको रीज़न दीजिए कि वो आपको क्यों फॉलो करे, क्यों वो आपकी ईमेल को सब्सक्राइब करे। Google पर SEO करवाइए, प्रॉपर, धांसू, solid, relevant, reasonable, logical SEO करवाइए, कॉन्टीन्यूसली करवाइए, सोशल मीडिया कॉन्टीन्यूसली करवाइए। आजकल तो Social Media Agency बहुत सारी खुल गई हैं, मेरे ऊपर भी प्रेशर था, मैंने भी किया था वो काम। आप हमारी पोस्ट बनाइए, हैप्पी दिवाली, ten percent discount, twenty percent discount, ये पोस्ट बनाइए और इसको ग्रुप्स में डाल दीजिए और व्हाट्सएप पे कर दीजिए शेयर, ये कर दीजिए, वो कर दीजिए। इन चीज़ों से क्षणिक कोई फ़ायदा हो सकता है, बहुत मामूली सा, बट लॉन्ग टर्म में और रेगुलरली कोई बहुत बड़ा फ़ायदा इस चीज़ से नहीं होता। उसके लिए आपको प्रॉपर डिजिटल मार्केटिंग को समझना पड़ेगा, Integrated Digital Marketing को समझना पड़ेगा। और अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं बट इंटरेस्टेड हैं तो किसी क्वालिफाइड डिजिटल मार्केटिंग पर्सनल को आपको हायर करना पड़ेगा। वो आपके यहाँ काम करने नहीं आएगा, कोई भी डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट आपके यहाँ जॉब करने नहीं आएगा। ये मैं कड़वा सच आपको बता रहा हूँ, क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग करके बीस पच्चीस हज़ार रुपये कमाएगा, इससे बेटर वो अपने लिए डिजिटल मार्केटिंग करके क्लाइंट ढूंढ लेगा और लाखों कमाएगा। अगर वो आपके यहाँ जॉब करने आ रहा है डिजिटल मार्केटिंग का बंदा, तो वो काम नहीं जानता है, वो ऐसे ही आ रहा है टाइम पास, और आपके बीस पच्चीस तीस हज़ार जो भी दे रहे हो आप, वो वेस्ट जाने वाले हैं, लिख के ले लो। वो डिजिटल मार्केटिंग जानता ही नहीं है बंदा, जानता होता तो अपने लिए काम करता। मेरा मानना है ऐसा, आपकी सोच आपके साथ है। तो आप भी अगर चाहते हैं कि आपकी सोशल मीडिया के लिए स्ट्रेटजी बने, कम्युनिटी बड़ी होती रहे, आज की दुनिया में अगर आपको अपना जो बिजनेस है सक्सेसफुल बनाना है तो आपको कम्युनिटी बनानी पड़ेगी। अमेज़न की कम्युनिटी है, उसका कोई प्रोडक्ट आता है हमारे पास नोटिफिकेशन आ जाता है, और खैर अमेज़न तो बहुत बड़ा ब्रांड बन गया है, तो हमारे पास नोटिफिकेशन आना चाहिए, हम ऑटोमेटिकली वहाँ पे जाने चाहिए। हम ऑटोमेटिकली अमेज़न पे, फ्लिपकार्ट पे जाते हैं, हमें कोई भी चीज़ की ज़रूरत होती है हम ऑटोमेटिकली मीशो पे भी जाने लगे। तो हमने एक ब्रांड बना लिया है, और ब्रांड बनाने के लिए उन्होंने Email Marketing की, उन्होंने एड्स चलाए फेसबुक पे, उन्होंने Google पे एड्स चलाए, उन्होंने सेल्स फनल को मेंटेन किया, उन्होंने करोड़ों खर्च किए, बट आप ये काम हज़ारों खर्च करके कर सकते हो।
बट ये ये जो सोशल मीडिया कर रहे हो आप, सौ पाँच सौ रुपये वाला, दो हज़ार रुपये वाला, महीने के दो हज़ार, तीन हज़ार, एक हज़ार, ऐसी ये लालची सोशल मीडिया एजेंसी खुल गई हैं, इनसे टोटल बचिए। ये आपका नॉलेज को ख़राब भी कर रहे हैं और आपको कोई रिजल्ट मिलने वाला नहीं है। और कायदे की सोशल मीडिया सर्विसेज के लिए आपका जो परसेप्शन है वो गलत बनता जा रहा है। आपको बता दूं कि सोशल मीडिया एजेंसी की कायदे की सर्विस पाँच हज़ार से नीचे तो शुरू नहीं हो सकती। कोई बंदा अगर फ्रेशर है तो पाँच हज़ार, और कोई कंपनी अगर अपना रुतबा चाहती है, पैर फैलाना चाहती है तो पाँच हज़ार। बट अगर आप देखें कि कुछ प्रोफेशनल्स हैं जो कम क्लाइंट्स को सर्व करते हैं, पच्चीस, तीस, चालीस, पचास, साठ हज़ार, एक लाख रुपए तक महीने लेते हैं अपनी सोशल मीडिया सर्विस देने के लिए। मैं भी देता हूँ, बट इसमें आपको ग्राफिक्स डिजाइनिंग हमारी तरफ से नहीं मिलने वाली है, SEO मिलने वाला है, सेल्स फनल मिलने वाला है, वेबसाइट, सोशल मीडिया, पूरी strategy, lead magnet, lead generation, email marketing, WhatsApp automation, सब चीज़ मिलने वाली है। टूल्स के पैसे आपकी तरफ से हैं, सर्विसेज हमारी हैं, सर्विस चार्ज आपको हमें देना होगा, टूल्स के पैसे आप खुद देंगे। एक रफ आइडिया देने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, बट आपका जब काम शुरू होने वाला है तो हम बात करने वाले हैं, आपसे डिस्कस करने वाले हैं Google मीट पर या जूम पर। फ़ोन कॉल पे मज़ा नहीं आता है, फेस टू फेस जब बात होती है तभी बात होती है, और टू दी पॉइंट हम बात करने वाले हैं। अगर आप प्रोफेशनल अप्रोच रखेंगे तो आपका बिजनेस को प्रोफेशनल ही लगेगा और आपको प्रोफेशनल बंदे मिलने वाले हैं। आप लालच रखेंगे तो आपको लालची सर्विस देने वाले मिलेंगे, वो गुमराह करेंगे और इस तरीके से काम होगा। स्पैमिंग करने से आपका बिजनेस नहीं ग्रो करेगा। स्पैमिंग क्या होती है, मैं आपको एक छोटा सा आइडिया देता हूँ, आपको अजीब लगेगा। आजकल लोग यूट्यूब देखते हैं, एक ऑप्शन आता है one twenty nine rupees per month और ऐड बंद हो जाएंगे। तो लोगों को ऐड पसंद नहीं है, वो ऐड बंद कर देते हैं। एम एक्स प्लेयर पर आते हैं ऐड, जिनको ऐड पसंद नहीं है, जो भी बंदा दमदार है, जिसकी भी इनकम पंद्रह बीस हज़ार रुपये से ऊपर है महीने की, वो ऐड पसंद नहीं करता। दो सौ रुपये में देखे ऐड से छुट्टी, राइट। नेटफ्लिक्स देखते हैं बंदे, वहाँ ऐड ही नहीं आते। अखबार में ऐड आते हैं, वो स्पैम होता है। एड्स को कौन देखता है अखबार में, पन्ना पलटते आते हैं, पढ़ते आते हैं लोग। एफएम पर जैसे ही ऐड आता है चैनल चेंज कर देते हैं लोग। लोगों को एड्स पसंद नहीं है। आजकल लोगों को अगर कुछ पसंद है तो वो Google जाके करते हैं, Google ढूंढते हैं। मोबाइल पसंद है Google पे चेक करते हैं। उन्हें पता है कि अगर मुझे कुछ खरीदना होगा तो मैं Google कर सकता हूँ। तो आप ऐड वो कीजिए जो आपके ग्राहक को पसंद हो। फेसबुक पे ऐड कीजिए, जिसको पसंद होगा वो देखेगा, आपसे जुड़ेगा। अपने पेज को सुपर स्ट्रॉन्ग कीजिए, Google पे ऐड कीजिए, जिसको देखना होगा देखेगा, वहाँ से जुड़ेगा आपके साथ। बट स्पैमिंग वाले ऐड व्हाट्सएप के बीच में फेंक दिया और न्यूज़ के बीच में अपना ऐड दे दिया, तो वो आप फोर्स कर रहे हो सामने वाले को, वो अपनी स्वेच्छा से नहीं आ रहा है। पर जब आप Google पे ऐड करते हो तो बंदा स्वेच्छा से आता है। मान के चलिए कि आपका सैलून है किसी सिटी में, आपने Google पे ऐड किया तो मेरे को अचानक से वर्ड नहीं दिखने वाला है।
अगर आपने सर्च ऐड किया है तो, डिस्प्ले ऐड किया है तो दिखेगा साइट पे। मुझे इंटरेस्ट होगा तो मैं क्लिक करूँगा, नहीं इंटरेस्ट होगा तो नहीं करूँगा। तो सबसे पहले तो हमें डिजिटल एड्स में इंटरेस्ट का भी पता लग जाता है, बट न्यूज़पेपर में आपने ऐड दिया, किसने क्लिक किया किसने नहीं किया कुछ पता नहीं चलता। बट वेबसाइट पे आपने ऐड दिया है Google पे, तो आपको पता लग जाएगा किस बंदे ने क्लिक किया है। फेसबुक पर उसके सामने ऐड आया, अच्छा लगा तो क्लिक करेगा, नहीं किया तो स्क्रॉल करेगा। आपने फोर्स नहीं किया है, राइट। और उसको कुछ रीज़न दे रहे हो आप कि आप हमारे साथ क्यों जुड़ो, आप हमारे प्रोडक्ट्स के साथ क्यों जुड़ो, आप हमारे ईमेल क्यों सब्सक्राइब करो, ये सारे रीजंस आप उसे दे रहे हो। उसकी लाइफ में आप वैल्यू ऐड कर रहे हो, स्ट्रेटजी बना के कर रहे हो, आप ऑनेस्ट हो, आप क्वालिटी देना चाहते हो अपनी सर्विसेज में, तो ही आप फ़ायदा उठा सकते हो डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज का। तो that's all my dear friends. अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे चाहते हैं अपना SEO कराना, सोशल मीडिया स्ट्रेटजी बनाना, ये सारी चीज़ें, ग्राफिक्स डिज़ाइन हम नहीं करते हैं। ग्राफिक्स डिज़ाइन आपको एक अलग से ग्राफिक डिज़ाइनर हायर करना होगा, वहाँ से ही सारे डिज़ाइंस लेके हमें देने होंगे। तो बाकी सारा काम हम करते हैं। For example social media optimization, social media management and Google SEO, Google ads, Facebook ads, sales funnels, landing pages, websites and everything, सब कुछ करते हैं। सिर्फ ग्राफिक डिज़ाइनिंग हम नहीं करते हैं। Thank you very much, have a nice time.